Hi friends, welcome back my channel. मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है, shreya Shri mehandi design. तो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे अरेबिक mehandi Designe की स्टार्टअप और हमें कैसे किस डिज़ाइन के बाद क्या बनाना है। तो आइए चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हमने पूरे लीफ को क्रिएट कर लेना है। ये हमने लीफ क्रिएट कर लिया। अब हमें ये सोचना है, दिमाग में आता है कि हम इसके बाद क्या बनाएंगे। तो आपको पहला प्रोसेस हमारा हो गया। फर्स्ट में हमें बनाना है छोटा सर्कल, ये फर्स्ट हो गया हमारा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद जब हम बनाएंगे ये तो दूसरा हो गया, ये कितना हो गया, दूसरा पैटल हो गया। और तीसरा पैटल हमने बनाया लीफ, तीसरा पैटल हमने क्या बनाया, लीफ। अब इसके अकॉर्डिंग जो हमने ये लेयर छोड़ी है फ्लावर्स को, इस प्रकार से आपको बनाना है कि फ्लावर्स की जो कुछ स्थान हो या फिर कुछ जगह या फिर डिज़ाइन थोड़ा अरेबिक में आ सके, उस तरह से हमें फ्लावर को क्रिएट करना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बनाएंगे कि आगे हम आम्बी को कैसे बनाएंगे। पिछले क्लास में आप जाके मेरा आम्बी क्लास देख सकते हैं, जिसमें मैंने ढेर सारे आम्बी की प्रैक्टिस करवाई है, आप उसको जाके देखिए। अब हमारा थर्ड प्रोसेस क्या होगा, हम इस पर एक आम्बी का डिज़ाइन कलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब हल्का सा हमें ए शेप में लेके आना है इसको, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमने टच करे, पुश करे, हल्का सा उठाना है और आगे की तरफ ले आना है। हमने फिर से वही काम को दोहराना है साइड से होते हुए। अब यहाँ यहाँ हमें आके राउंड सर्कल दे देनी। थोड़ी सी मेरी मेहंदी प्रॉब्लम कर रही है। ये हो गया हमारा, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमें नेक्स्ट में क्या करना है, अब ये हमें नेक्स्ट में इसके पास से हमें एक पतली लाइन लेके आनी है और जिसमें एक छोटे से लीफ के पेटल को क्रिएट करना है। ये हम लाते हैं, ये हमने छोटी सी लाइन टच करके आगे की तरफ, तो हमने लीफ बना लिया। ये हमने हैंड को डिज़ाइन कर दिया है, पेंसिल से हमने खींचा था तो पता नहीं चल रहा था कि हैंड बना है कि नहीं बना है, इसीलिए मैंने थोड़ा इसको डिज़ाइन कर दिया है। तो ये तो ये हमने एक बना लिया है। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, थोड़ा सा घुमा लेते हैं इस टाइप से, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमने ऐसे रख दिया इसे, हम नेक्स्ट क्या करेंगे, हमने एक और ले लेना है, टच करते हुए पुश करते हुए आगे की तरफ लेके आए और हमें यहाँ छोटा सा डॉट दे देना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद हमने क्या करना है, छोटे छोटे फंबल्स बना लेने हैं, यानी छोटे छोटे सर्कल्स। ये हमारा कंप्लीट हो गया। थोड़ा हम इसको बड़ा कर लेंगे करके देखिएगा, ज़्यादा हो गया है, थोड़ा कम कर लेंगे। ये एक सेकंड। और फिर से हमें क्या करना है, एक और छोटा छोटा सर्कल बना लेना है। वीडियो को बिना स्किप किए देखें फ्रेंड्स, तो आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आ जाएगी कि हमने क्या करना है। अब ये हमारा डिज़ाइन हो गया। अब हमें क्या करना है, हल्का सा यहाँ से हमें उठाना है और ये हमें ले जाना है, फिर टर्न करना है अंदर की तरफ। ठीक है फ्रेंड्स, हमने सेम टू सेम जो चीज़ यहाँ प्रोसेस की वही यहाँ बनाया है, थोड़ा सा हमने इससे इस चीज़ को चेंज कर दिया है। तो आपको हमेशा याद रखना है कि जब भी हम कोई डिज़ाइन क्रिएट करें तो ये इसका जो पोजीशन है इस साइड होगा और इसका एक दूसरे के अपोजिट रहेगा। दोनों का जो डिज़ाइन का जो ऊपर का आम्बी का जो सर्कल होता है वो दोनों एक दूसरे की साइड में नहीं रहना चाहिए, वो जब भी रहना चाहिए एक दूसरे के अपोजिट ही होना चाहिए। इस बात का हमेशा ख्याल रखिए। आप कोई भी आम्बी डिज़ाइन या फिर मोर या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ डिज़ाइन क्रिएट कर रहे हैं तो इसका या इस बात का ख्याल रखें कि जब भी आपको क्रिएट करना है ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट में ही होना चाहिए। डायरेक्शन हमेशा इन दोनों का चेंज होना चाहिए। अब हम यहाँ पे छोटे छोटे सर्कल्स लेंगे। ये हमने सर्कल ले लिए, फिर से हमने इसे डिज़ाइन क्रिएट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको डिज़ाइन को इस तरीके से घुमाते हुए जाना है कि डिज़ाइन हमारी आके इस फिंगर पे मिले। अगर आप बीच में ले जाना चाहते हैं तो बीच में कर सकते हैं, या फिर साइड फिंगर में ले जाना चाहते हैं तो साइड फिंगर में। बट इस बात का हमेशा ध्यान रहे कि आप डिज़ाइन क्रिएट कर रहे हैं तो आपको पहले से सोच लेना है कि हमें किस फिंगर पे डिज़ाइन को लेके जाना है। ऐसा नहीं कि बीच में आ गए तो बाद में सोचे कि नहीं हम इस फिंगर पे लेके चले जाए, तो ऐसे आपकी डिज़ाइन बिल्कुल हट के हो जाएगी, मतलब समझ में नहीं आएगी। तो आपको इस बात का हमेशा ख्याल रखना है कि आपको किस फिंगर पे लेके जाना है।
अब ये हमने छोटी सी आम्बी बना ली।
टच करें छोटे से एक और ले, ये हमने आम्बी बना ली। और आप जब भी ये लाइन जो लेके जा रहे हैं, आप चाहे इस साइड लेके जाएं चाहे इस साइड लेके जाएं, लेकिन ये ये नहीं कि कहीं से भी साइड में घुमा दें। देखिए कि आपकी जो पैटल है, आपकी जो डिज़ाइन है वो किस तरफ झुके हुए हैं, उस हिसाब से आपको इस लीफ को या फिर जो डॉट वाले लाइंस होते हैं उसको लेना है। ये नहीं कि मतलब इधर है तो आप इधर से अपने किधर से भी निकाल दें, ऐसे डिज़ाइन बिल्कुल नहीं अच्छी लगेगी, उसका क्लियरिटी उसमें बिल्कुल नहीं आएगी। तो आप देख रहे हैं मैंने आम्बी को जिस साइड झुकाया है उसी साइड हमने ये लीफ वाले लाइन को लेके गए हैं। अब जब आप लीफ लाइन क्रिएट करें तो उस पर हम्स ज़रूर दें, एक लाइन हम्स ज़रूर दें, जिससे कि डिज़ाइन और खिल खूब मतलब खिल के आए। ये हमने छोटे छोटे सर्कल दे दिए, ठीक है। अब ये हमने दो ड्रॉप वाले डिज़ाइन को इस तरीके से ले लेना है लीफ के आकार में, क्योंकि इधर आप ज़्यादा लेके जाएंगे तो डिज़ाइन अच्छी नहीं लगेगी, फैल जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये हमने इस तरीके से इसको भी ये यहाँ लाके मिला देना है, ठीक है। अब अब ये फिंगर्स पे जा रहे हैं तो भाई फिंगर्स पे चौड़े तो जाएंगे नहीं, फिंगर्स पे जब भी जाएंगे डिज़ाइन पतले ही जाएंगे। तो उस हिसाब से हमें इस डिज़ाइन को छोटे वाले फ्लावर को सर्कल के हिसाब से हमें कर, मतलब सिक्योर कर लेना है। ये हमने छोटे छोटे सर्कल दे दिए और फिर से हमने छोटी सी ये आम्बी दे दी। तो अब हमने फिंगर पे छोटे से ही हमें फिंगर पे जिस हिसाब से है अब हमने छोटे छोटे सर्कल ले लेने हैं, आप देख रहे हैं, ठीक है। अब हमने फिंगर पे इस टाइप से घुमाते हुए छोटे से आम्बी को बना लेना है। ये हमने आम्बी बना लिया, ठीक है फ्रेंड्स। ये जो हमने निकला यहाँ डॉट दे देंगे, फिर नेक्स्ट से हम यहीं से एक और लेके आएंगे, ये हमने दे दिया। अब नीचे की साइड से भी हमें इसको पूरा कवर कर लेना है फिंगर को, और अपने हिसाब से। और जब भी आप कोई डॉट्स दे रहे हैं या फिर कोई डिज़ाइन बना रहे हैं, उसमें हमेशा याद रखें कि जो डिज़ाइन आप बना रहे हैं वो एक दूसरे से छोटा होना चाहिए। जैसे ये जो लाइन हमने बनाई है डॉट वाली लाइन, ये एक दूसरे से छोटी ही होनी चाहिए, बराबर इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स।
अब हम इसमें शेडिंग करेंगे। अब हम इस डिज़ाइन में शेडिंग करेंगे। शेडिंग करने के लिए हमें जिस तरह से लीफ के पैटल है उसी तरह से हमें शेडिंग भी करनी है। जैसे कि ये डिज़ाइन देख रहे हैं, यहाँ बीच से हमें शुरू करना है ऐसे, फिर हल्का सा ऐसे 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 कर्व करते हुए लेके जाना है। फिर नेक्स्ट इधर से हमें कर्व करते हुए लेके आ जाना है इस साइड से। ये नहीं कि सीधा सीधा लीफ बनाने के बाद हमें, देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ हम बता रहे हैं आपको, ये सीधा सीधा ऐसे ऐसे नहीं करना है, ऐसे ऐसे नहीं करना है, ठीक है। एक डायरेक्शन में उसको लेके जाना है, जिस तरह से आपके पेटल्स के डायरेक्शन है। ये हमने या तो आप बीच से स्टार्ट कर सकते हैं, ये हल्का सा कर्व करते हुए लेके जाना है, ठीक है। ये देखिए हमने कर्व करते हुए डिज़ाइन को सेट,
ये हमारी सेटिंग कंप्लीट हो गई, देख सकते हैं हमारी। और इसी तरह हम नेक्स्ट फ्लावर को भी उसी तरह से हमें
सेट करना है।
इस फ्लावर को हम आपसे नीचे की तरफ दिखाएं हैं और इस फ्लावर को हम आप ऊपर की तरफ से करके दिखाएंगे। ये हमने यहाँ से लेना है, हल्का सा खींचना है। आपको शुरू में थोड़ा डिस्टेंस दे के ही आपको शेडिंग करनी है। ये नहीं कि एक साथ करने लगे तो अच्छी नहीं लगेगी, थोड़ा सा डिस्टेंस दें। उसके बाद जब आपको हैबिट हो जाएगा तो आप एक साथ भी शेडिंग कर सकते हैं।
थोड़ा डिस्टेंस दे के आपको शेडिंग कर लेनी है। आपको हमेशा याद रखना है कि हम जो शेडिंग के ऊपर से हमें थोड़ा प्रेशर करते हुए नीचे की तरफ एकदम लाइट कर देना है। फ्लावर में इसी तरह से शेडिंग करनी है।
आप देख सकते हैं, थोड़ा छोटा करके हम आपको दिखा रहे हैं कितनी सुंदर लगेगी। देखिए ये दो तरह से आप इस शेडिंग को कर सकते हैं, जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे उसको आप यूज़ कीजिए। नेक्स्ट हम इसमें भी एक बार और करके दिखा दे रहे हैं। ये नीचे वाला करके दिखाएंगे। ये हमने ऐसे ले लेना है, फिर इस साइड से ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे सीधा हल्का टर्न करते हुए ये हमारी शेडिंग हो गई।
फिर से हमें जो डिज़ाइन पैटर्न है उसी हिसाब से हमें और छोटा बड़ा करके हमें शेडिंग करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमने कर्व किया, सीधा कर्व किया, कर्व किया, कर्व किया। हमेशा कर्व करते हुए दोनों साइड से कर्व करने के बाद थोड़ा छोटा थोड़ा बड़ा
वो डिज़ाइन क्रिएट कर लेना है। ये हो गया कंप्लीट।
ये हमने डिज़ाइन बना लिया। अब हम फिंगर पे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन डालेंगे। ये नहीं कि आपने हाथ पे कुछ और बना दिया है और फिंगर पे कुछ और बना दिया, मतलब उसी से मिलता जुलता होना चाहिए। पूरा तो नहीं, कम से कम कुछ तो मिलना चाहिए ज़रूर। तो आपके हिसाब से आप या इस साइड से भी, ये हमने नाखून के लिए फिलअप के लिए जगह डाल दिया। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप अपने हिसाब से आपको किस तरह से डिज़ाइन डालना है, इस लीफ में, इस पैटर्न में या इस पैटर्न में, आप इस तरह से आपको डिज़ाइन डाल लेनी है। ठीक है फ्रेंड्स, डालने स्टार्ट कर दी है। तो हम यहाँ से लेके आएंगे। पहले हमें एक लीफ टाइप से बना लेना है, फिर उसके बाद हमने ये मोड़ देना है और हल्का सा उठाते हुए लेके आ जाना है। ठीक है फ्रेंड्स, और हमें टच करना है, थोड़ा डॉट लंबा देना है, फिर टच करना है, नीचे की तरफ लाके प्रेशर को बिल्कुल ज़ीरो कर देना है। ये हमारी डिज़ाइन, ये थोड़ा सा ये हमने यहाँ डॉट दिया, फिर यहाँ ये हमारी डिज़ाइन तैयार हो गई। और आप चाहें तो इसकी जगह कुछ और भी बना सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि आप क्या बनाना चाहते हैं। ये ठीक है। अब नेक्स्ट हमने इसी तरह से इस साइड से भी हमने कर लेना है। ये हमने उठाया, ये अब ये हमने डॉट देना है, नेक्स्ट डॉट देना है। ये हमारे फिंगर की डिज़ाइन, ये हमारे फिंगर की डिज़ाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब अब हमें जो भी डिज़ाइन आप बनाए हैं उसको बोल्ड ज़रूर करें। डिज़ाइन को बोल्ड करना मेन मेहंदी का सबसे बड़ा प्रोसेस है कि आप जो भी डिज़ाइन बनाए हैं उसको बिल्कुल हाईलाइट करें ताकि वो दिखे आपको। उसमें सारी जो सेम डिज़ाइन है सब इक्वल बराबर दिख रहे हैं, इसमें कुछ भी हाईलाइट नहीं कर रहा है कि इसमें हाईलाइट क्या करेगा। तो ये नेक्स्ट प्रोसेस है कि आप अगर मेहंदी लगा ले हैं, मेहंदी को हल्का सा सूख जाने दें, आप आगे के काम को करें अगर हैंड पे लगा रहे हैं तो। उसके बाद आपको देखिए सूखने के बाद हल्का सा जो जो एरिया या फिर जो डिज़ाइन आपको हाईलाइट करना है कि वो ज़्यादा उभर के आए तो उस पर डबल लेयर यानी बोल्ड लाइन ज़रूर दें। जैसे कि हमने फ्लावर को हाईलाइट करना है तो देखिए हमने फ्लावर को हाईलाइट करने के लिए थोड़ा सा बोल्ड करेंगे, इसको मोटा करेंगे। ये हमने
बोल्ड कर दिया। देखने के बाद आपको फ्रेंड्स खुद ही समझ में आएगा कि नहीं बोल्ड करने का कितना फ़र्क पड़ता है डिज़ाइन पे और ये कितनी अच्छी रचेगी भी। नेक्स्ट हम इस फ्लावर को भी हाईलाइट करेंगे। नीचे ऊपर जो कोन है उस हिसाब से आपको प्रेशर बनाना है और नीचे आते आते प्रेशर को बिल्कुल ज़ीरो कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए बिल्कुल उभर के दिख रहा है कि नहीं कुछ कुछ बना हुआ है। अब ये हम थर्ड फ्लावर को भी हाईलाइट कर देते हैं, यानी बोल्ड लाइन कर देना है आपको। हाईलाइट मतलब बोल्ड लाइन या फिर कुछ और भी आप इसको जो बोलते हैं उसको बोल सकते हैं आप। ये हमने लाइन को ये बोल्ड कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमने इस इस डिज़ाइन में आपको जो भी डिज़ाइन अच्छा लगे, याद रहे कि जो आपको बोल्ड बना रहे हैं, जिसको बोल्ड कर रहे हैं उससे डाउन ये डिज़ाइन होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए हमने इस पर सर्कल राउंड, थोड़ा छोटे छोटे सर्कल राउंड ये हमने भर दिए हैं। फ्रेंड्स ये हमने डिज़ाइन बना ली है, इसके वीडियो हम नहीं बनाए हैं क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती। तो हमने जो आम्बी थे उसको हमने फिल कर लिया। अब आप इसमें देख सकते हैं वीडियो में कि जिस जिस डिज़ाइन, जिस आम्बी में हमने जिस पैटर्न में डिज़ाइन को भरा है वो थोड़ा दबा दबा लग रहा है, जैसे कि उभर के नहीं आ रहा है। अब हमने जब इसे हाईलाइट कर देंगे, यानी कि आपकी जो बोल्ड लाइन है, कुछ भी डिज़ाइन बना है उससे थोड़ी हल्की या फिर पतली होनी चाहिए, इस बात का हमेशा याद रखें। तो देखिए अब हम इसे जब बोल्ड करेंगे तो ये समझ में आने लगेगी कि हमने इसके अंदर क्या फिल किया हुआ है। आप अंदर बाहर जहाँ से आप कर सकते हैं ये कर सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, ये हमने कर दिया बोल्ड लाइन। अब एक बार हम इस पर थोड़ा सा इसको अच्छा दिखने के लिए इस तरह से कर सकते हैं। अब हम इधर भी ये
तो फ्रेंड्स, ये हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। आप अपने हिसाब से, अपने अकॉर्डिंग, आप अपने हिसाब से किसी भी डिज़ाइन को आप क्रिएट कर सकते हैं, जो कि मैंने बताया हुआ है, आप देख सकते हैं ये। तो आप उसी हिसाब से इस डिज़ाइन को बना दीजिएगा। बेसिक चीज़ का हमेशा ख्याल रखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें जो चीज़ आपको ना समझ में आई हो। फिर मिलेंगे हम एक नेक्स्ट कल नेक्स्ट क्लास में। मैं डेली अपनी क्लास एक बजे डालती हूँ, नेट एक बजे आप मेरे क्लास पे आ जाइए। एक बजे से मैंने क्लास स्टार्ट कर देती हूँ। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा, जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा ऑफर है कि आप घर पर बैठे बैठे मेहंदी को सीख सकते हैं। तो चलिए अभी क्लास खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Bye friends.